नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वक्त बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। बता दें, सुप्रीम कोर्ट से उद्धव ठाकरे को एक और बड़ा झटका लगा है। आज जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली थी, शिवसेना के विधायकों को अयोग्य ठहराने की मांग को लेकर जो सुनवाई होने वाली थी उस पर सुनवाई हो चुकी है और कोर्ट ने अब अगली सुनवाई के लिए एक अगस्त का जो समय है वो दे दिया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, एक अगस्त में जो है अब सुनवाई होगी। तो ये बड़ा झटका है उद्धव ठाकरे के लिए, उद्धव गुट के लिए, जो लगातार जो है सरकार को, नई गठित सरकार को गिराने की कोशिश कर रही है। सोलह से ज्यादा विधायकों को अयोग्य ठहराने की जो मांग है उसे लेकर उन्होंने याचिका दायर की थी, लेकिन अब उन्हें कोर्ट से बिल्कुल भी राहत नहीं मिली है। कोर्ट के फैसलों को लेकर पहले ही काफी ज्यादा टिप्पणी करते नजर आए थे कि महाराष्ट्र का भविष्य नहीं, लोकतंत्र का भविष्य तय करेगी सुप्रीम कोर्ट का फैसला, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसमें फैसला नहीं सुनाया। उन्होंने इस पर पूरा एक, आप कह सकते हैं, कंक्लूड नहीं किया। उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि अगली सुनवाई में जो है इस पर मामला जो है देखा जाएगा। अगली सुनवाई एक अगस्त को होगी। साथ ही साथ इसमें उन्होंने दोनों ही पक्ष को हल्फनामा दाखिल करने के लिए भी कहा है। तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दोनों पक्ष को हल्फनामा दाखिल करने के लिए बोला है और अयोग्यता वाले मामले में एक अगस्त को सुनवाई की बात कही है। साथ ही साथ बड़ी बेंच में भी सुनवाई हो सकती है। ये भी कहा जा रहा है कि बड़ी बेंच जो है उसमें शिंदे और उद्धव सेना का जो विवाद है, ये मामला बड़ी बेंच की सुनवाई के लिए भी हो सकता है और इसके लिए पूरी प्रिपरेशन करने की बात कही जा रही है। बता दें आपको कि कपिल सिब्बल लगातार अपनी दलीलें दे रहे थे और वक्त ना देने की बात कह रहे थे। वहीं साल्वे ने ही पेश किया था और कहा था कि एक अगस्त तीस से लेकर या तीस जुलाई या फिर एक अगस्त तक का उन्हें समय चाहिए ताकि वो डॉक्यूमेंट्स जो है कोर्ट के सामने पेश कर सके। इस दौरान उन्होंने कई सारी बातें कही, कई सारी टिप्पणियां कही, जिसे अब जो है देखने के लिए मिल रहा है कि कोर्ट में कौन कौन सी दलीलें जो इस दौरान दी गई है। तो इसके बारे में आइए जरा विस्तार से जानते हैं, कोर्ट में किसने क्या दलील दी और कोर्ट ने अपने फैसले सुनाने के दौरान क्या कुछ कहा। बता दें कि आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस एनवी रमन की अध्यक्षता वाली बेंच ने इस मामले पर सुनवाई की। जस्टिस कृष्ण मुरारी और जस्टिस हिमा कोहली भी इसमें शामिल रही। बता दें इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने ग्यारह जुलाई को शिवसेना का पर दावे को लेकर उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे गुट के बीच कानूनी लड़ाई पर विराम लगाया था। साथ ही कोर्ट ने विधायकों के खिलाफ दायर अयोग्यता के नोटिस पर तत्काल सुनवाई से इनकार कर दिया था। महाराष्ट्र संकट को लेकर अब सबकी नजर आज होने वाली सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई पर थी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपनी सुनवाई में ये बात कह दी है कि अब ये मामला, इसकी अगली सुनवाई एक अगस्त को होगी। यानी अभी जो एकनाथ शिंदे की सरकार है ये लीगल है, इस सरकार में लिए गए सभी फैसले लीगल है और ये अपने तो फैसले जो है एक अगस्त तक और कंटिन्यू कर सकते हैं अनटिल अनलेस सुप्रीम कोर्ट इस पर प्रॉपर तरीके से फैसला नहीं सुना देती है, अयोग्य घोषित नहीं कर सकती है या फिर मामले को खारिज नहीं कर देती है। तो ये मामला अभी लंबा चलने वाला है, जितना लेट हो रहा है उतना एकनाथ शिंदे के लिए बेहतरीन आप देख सकते हैं एक अवसर है, क्योंकि एक के बाद एक धड़ाधड़ कई सारे फैसले लिए जा रहे हैं जिसमें उद्धव ठाकरे द्वारा लिए गए कई फैसलों को बदला भी जा रहा है। बता दें कि महाराष्ट्र मामले में सुप्रीम कोर्ट में जब सुनवाई शुरू हुई तो justice N V Ramana, justice Krishna Murari और जस्टिस हिमा कोहली की बेंच इसकी सुनवाई कर रही थी। सुनवाई में वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल ने मामले की बहस की शुरुआत की थी। कपिल सिब्बल ने कहा कि ऐसी परंपरा की शुरुआत किसी भी तरह से अच्छी नहीं, जहां चाहे वो महाराष्ट्र हो या फिर देश के कोई अन्य राज्य। उद्धव ठाकरे के शिवसेना गुट के विधायकों ने कोई सुरक्षा नहीं है। सिब्बल ने दसवीं अनुसूची पर बहस शुरुआत की। राज्यपाल ने शिंदे को शपथ दिलाई, जबकि वो जानते थे कि उनकी अयोग्यता का मामला अभी स्पीकर के समक्ष लंबित है। जब तक यह तय नहीं हो जाता कि अमुक सदस्य योग्य है या अयोग्य, बावजूद इसके राज्यपाल उनके सदन में वोटिंग का अधिकार देते हैं। तो ये सिब्बल की तरफ से कहा गया। सिब्बल जो है, आपको एक बार फिर बता दें कि सिब्बल जो है वो दलीलें रख रहे हैं उद्धव गुट की तरफ से, साल्वे जो है वो दलीलें रख रहे हैं शिंदे गुट के तरफ से। फिर से सिब्बल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने जैसे ही स्पीकर की कार्रवाई पर रोक लगाई वैसे ही फ्लोर टेस्ट कराया गया। सिब्बल ने फिर कहा कि अयोग्यता पर कोर्ट तो रोक लगा सकता है, लेकिन दसवीं अनुसूची के तहत जारी कार्रवाई को कैसे रोक लगा सकते हो? इस मामले में जितने दिनों का वक्त लगेगा तो और भी मुश्किलें बढ़ेंगी। यानी उन्हें वक्त नहीं चाहिए था, उन्हें चाहिए था कि then and there फैसला हो जाए। उन्होंने कहा कि जितना वक्त लगेगा उतनी मुश्किलें बढ़ेगी। जिन कानून को दल बदल से रोकने के लिए बनाया गया था उसी कानून के सहारे दल बदल को बढ़ावा दिया जा रहा है। वही आपको बता दें कि अभिषेक मनु सिंघवी जो कि शिंदे गुट की तरफ से थे, उन्होंने कहा कि दस से अधिक फैसले हैं जहां एक संवैधानिक पाप बताया गया है। गुवाहाटी जाने से एक दिन पहले इन लोगों ने उप उपसभापति को यह कहते हुए एक मेल भेजा कि आप पर भरोसा नहीं है। सिंघवी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला देते हुए कहा, जब बागी विधायकों ने स्पीकर के खिलाफ मोशन के लिए कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी तो अयोग्यता की कार्रवाई गलत नहीं थी, लेकिन इससे उलट यह हुआ कि स्पीकर की कार्रवाई पर रोक लग गई और इसके बाद फ्लोर टेस्ट हुआ। सिंघवी ने कहा, ऐसा क्यों किया गया? ये ऐसा इसीलिए किया गया क्योंकि ये रबिया फैसले का दुरुपयोग करना चाहते थे। अभी तक Shinde Camp ने किसी भी पार्टी में शामिल नहीं हुई है, लेकिन फिर भी इन्हें अयोग्य घोषित नहीं किया गया। सिंघवी ने कहा कि क्लॉज फोर के तहत संवैधानिक जरूरत है कि उन्हें मर्जर करना होता है। यह दसवीं अनुसूची के साथ मजाक हो रहा है। सिब्बल ने फिर कहा कि ये उनकी सारी याचिकाओं के बारे में कोर्ट को अवगत करा कराया जो उन्होंने दाखिल जो है की थी। उसके बाद साल्वे ने कहा अयोग्यता के नियम शिंदे मामले में लागू नहीं होता, क्योंकि अगर किसी पार्टी के दो धड़े होते हैं, जब तक जिस, तब, तब जिसके पास ज्यादा संख्या होती है वो कहता है कि अब मैं लीडर हूं और स्पीकर मानता है, तो यह अयोग्यता में कैसे आया? यानी उन्होंने यही सवाल खड़े कर दिए कि जिन्हें अयोग्य आप ठहराने की कोशिश कर रहे हैं, जिस मामले पर आप उसे अयोग्य ठहराने की कोशिश कर रहे हैं, वो तो स्टैंड करता ही नहीं है, वो तो लागू होगा ही नहीं, क्योंकि अगर दो धड़े हैं एक ही पार्टी के और दोनों में से किसी एक के पास ज्यादा लोग हैं, बहुमत है और वो पार्टी का लीडर हो जाता है, तो इसमें अयोग्य ठहराने की बात कहां से आ जाती है? Supreme Court के चीफ जस्टिस ने कहा कि साल्वे हम आपको सुनेंगे, लेकिन हमारे मन में कुछ सवाल है। Supreme Court ने कहा यह एक राजनीतिक संवेदनशील मामला है। उन्होंने कहा कि अगर सीप्लर नहीं हुआ तो इसका क्या प्रभाव हुआ है? साल्वे ने कहा इसमें अयोग्यता का मामला बिल्कुल भी नहीं है। एक आदमी जो अपने समर्थन में 20 लोग को नहीं रह, कर सकता वो कोर्ट से राहत की उम्मीद कर रहा है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। उन्होंने कहा कि एक आदमी जो 20 लोगों को अपने तहत नहीं कर सकता, अपने अंदर नहीं कर सकता है, वो कोर्ट से राहत की बात कर रहा है। यही नहीं, ये टिप्पणी कुछ इस प्रकार थी, हम आपको एज it is बताते हैं। उन्होंने कहा था कि क्या हम एक किसी फैंटेसी लैंड में हैं जहां पर एक इंसान जो कि 20 एमएलए का सपोर्ट तक नहीं बचा सकता है वो मुख्यमंत्री के तौर पर रहना चाहता है। तो ये एग्जैक्ट बयान जो है वो उन्होंने कोर्ट में दिया था अयोग्यता मामले को लेकर। सिर्फ साल्वे ने कहा कि मान लीजिए कि मैं विधायक हूं और मेरा मत व्हिप से अलग है और विपरीत वोट करता हूं, तो राजनीतिक दल मेरे खिलाफ कार्रवाई करेगा। यानी ये उन्होंने सवाल जो है एक और जो है उन्होंने किया। Supreme Court ने कहा कर्नाटक मामले में एक फैसले में कहा था कि इस तरह के सभी मामले पहले हाई कोर्ट में तय होना है, यानी कोर्ट ने कहा कि पहले हाई कोर्ट जाना था, लेकिन ये Supreme Court के यहाँ पे चले आए हैं। तो ये जो है Supreme Court के बेंच की तरफ से कहा गया। साल्वे ने कहा मुझे यह अधिकार है कि मैं अपनी पार्टी से आवाज उठाऊं, पार्टी की लक्ष्मण रेखा पार किए बिना अपनी बात को उठाना किसी भी तरह से अयोग्यता के दायरे में नहीं आता। यानी एक बार फिर अयोग्यता मामले को उन्होंने खारिज किया। उन्होंने कहा कि अयोग्यता के मामले में यह आता ही नहीं है। अगर मुझे पार्टी के लीडर से परेशानी है, अगर मैं पार्टी के लीडर के साथ काम नहीं करना चाहता, अगर मैं पार्टी के लीडर से अलग होना चाहता हूं और अगर मैं अपनी पार्टी में रह के पार्टी के लिए आवाज उठा रहा हूं या पार्टी के खिलाफ आवाज उठा रहा हूं, तो इसमें अयोग्यता का मामला नहीं लागू होता है। साल्वे ने कहा कि हमें जवाब देने का समय दिया जाए, एक हफ्ते में जवाब हम दाखिल करेंगे। साल्वे ने कहा कुछ याचिका, इसमें एक नई याचिका है, लिहाजा इसमें नोटिस जारी किया जाए ताकि हम जवाब दाखिल कर सके। साल्वे ने कहा कि इस केस में दल बदल का मामला नहीं बनता, पार्टी में रहकर आवाज उठाना दल बदल नहीं है, दल बदल तब होता है जब आप किसी और के साथ जाते हैं। ऐसे में आपको बता दें कि हरीश साल्वे ने Supreme Court में सुनवाई के दौरान एकनाथ शिंदे गुट के पक्ष में दलील दी। सिब्बल ने कहा, फैसले में हर दिन की देरी लोकतंत्र पर भारी है, ऐसे तो हर सरकार गिरा दी जाएगी। कपिल सिब्बल ने Supreme Court में यह दलील दी कि एक एक दिन जो है लोकतंत्र में भारी पड़ सकता है और ये कहीं ना कहीं सिर्फ महाराष्ट्र नहीं कहीं और भी इसे भी सरकार गिरा सकते हैं। साल्वे ने कहा, शिंदे गुट के वकील हरीश साल्वे ने Supreme Court में एक हफ्ते का समय मांगा, जवाब दाखिल करने के लिए एक हफ्ते का वो समय मांगते नजर आए। Supreme Court ने सुनवाई के दौरान कहा, इस केस को बड़ी बेंच को भेजने की जरूरत है। महेश जेठमलानी ने कहा कि इस मामले को बड़ी बेंच में भेजने से पहले यह तय कर लेना चाहिए कि उद्धव ठाकरे कैंप की याचिका सुनवाई योग्य है या फिर नहीं। Supreme Court ने कहा कि बड़ी बेंच का गठन अभी नहीं कर सकते हैं, लेकिन दोनों पक्ष बड़ी बेंच के लिए सवाल जो है दे सकते हैं। अगली सुनवाई में तय करेंगे कि बड़ी बेंच में भेजना है या नहीं, या फिर इस मामले में क्या किया जा सकता है। सिब्बल ने कहा कि 40 लोग ये नहीं कह सकते हैं कि वो पार्टी है। सिब्बल ने ये कहा कि 40 लोग हैं तो ये नहीं कर सकते हैं कि वो एक पार्टी है। सिब्बल ने कहा कि शिंदे यह तय नहीं कर सकते हैं कि वो पार्टी के नेता है। Supreme Court ने कहा, मान लीजिए CM के विधायक उनके साथ नहीं रहना चाहते तो ऐसे में क्या होगा। सिब्बल ने कहा, शिंदे ये नहीं कह सकते हैं कि वो पार्टी के नेता है, वो चुने हुए नेता को हटा नहीं सकते हैं। Supreme Court ने मंग-, दोनों पक्षों से लिखित जवाब मांगा है और 1 अगस्त को अगली सुनवाई की बात जो है उन्होंने कह दी है। तो आप देख सकते हैं Supreme Court की ओर से इसके बाद ही Shiv sena की लड़ाई में एक नया मोड़ आ गया है। सुनवाई में Supreme Court की ओर से भ्रम की स्थिति दूर करने का प्रयास किया। शिंदे गुट का तर्क और उनके पास Shiv sena के दो तिहाई विधायक और अब कई सांसद भी उनके पाले में जा चुके हैं, इसीलिए अगली Shiv sena उनकी हो सकती है। वहीं उद्धव ठाकरे गुट का कहना है, दो तिहाई बहुमत होने के बावजूद कोई गुट उस पार्टी पर अपना दावा नहीं कर सकता जिसकी वो अलग हुआ है। तो ये आप देख सकते हैं बयानबाजी है लगातार। Supreme Court से बड़ा झटका है। उद्धव ठाकरे को बड़ी उम्मीदें थी, उम्मीदों पर जो है पानी फिर गया नजर आ रहा है। 1 अगस्त को अगली सुनवाई की बात कही गई, हल्फनामा दाखिल करने के लिए दोनों को कहा गया है। ऐसे में एक तरह से एकनाथ शिंदे को राहत और दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे के लिए बड़ा झटका है। आगे क्या होती है सुनवाई में, 1 अगस्त को क्या कुछ मामला आएगा, किस तरीके से बेंच में मामला भेजा जाता है या फिर इस पर अगला, अगली जो अपडेट आएगी उससे हम आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए पूरा मामला, पूरी सुनवाई और दलीलें हमने आपको बड़े विस्तार से बताई है और इस पूरे मुद्दे पर अब आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।